अरे कृष्णारीवन स्वागत है आप सभी का स्काइवे लर्निंग अप पर तो आज हम यह पर कॉंप्लेक्स एनलेसिस के प्रिविए सिर को डिस्कस करने वाले ठीक है जो भी आपके 2023 में और 2022 ठीक है तो इन दो साल में हम जो भी इंपॉर्टेंट कोश्चन्स आया है आपके कॉंप्लेक्स अनलेसिस के वो डिसकस करेंगे एगे इसके बाद जो नेक्स्ट बीडियो होगी नेक्स्ट बीडियो में 2021 और जो रिमीइनिंक कोश्चन्स हैं दो 2022022 के उनको भी हम डिसकस करेंगे ठीक है आज हम कुछ इंपॉर्टेंट को इंपॉष्टेंस को जो काफी स्टूरेंट्स के लिए अगर आप लोगोंने हमारे रिमेनिंग टॉपिक्स के जो पीवाइक्यूज हैं नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्लेइलिस्ट का लिंक दिया है बहां पे जागर क्या आप हमारे सारे टॉपिक्स के को उसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज एक बाद चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अधिक से दिक अपने फ्रेंड्स में भी सेल कर दीजे जो भी स्यूटी पीजी मैथमेटिक्स की प्रेपरेशन कर रहे है ठीक ह सब्सक्राइन में जेया रेंगे जसी पर यह फंक्षन हमारे पास अनलेटिक हो ठीक है और इस प्रेंड्स में पर i am इनलेटिक नहीं होगा, वो पॉइंट हम यहाँ पर consider नहीं करेंगे, अब यह किस पॉइंट पर इनलेटिक नहीं होता है, जब हमारे पास fz की value infinity देते हैं, तो infinity किस पॉइंट पर देगा, यानि कि उस पॉइंट को बोलते हैं, singular point, तो singular point क्या होगा, suppose that mod z square is equal to one ले ले हम, तो one minus one क्या हो जाएगे, zero, तो one upon zero क्या जाएगा, finally infinity, यानि कि यहाँ पर इस point पर यह function analytic नहीं होगा, जब function analytic नहीं होगा, तो domain के अंदर उस point को हम ले भी नहीं सकते, तो domain के अंदर बो सारे points को exclude कर दीजिए, जो भी singular points हो, ठीक है, तो singular points के लिए हम क्या करेंगे, suppose that यहाँ पर, mod z is equal to one, यहीं हमारे पास singular point देगा, mod z is square is equal to one, अच्या, mod z की value आपको पता है, under root x square plus by square होती है, under root x square plus by square is equal to one, ठीक है, अब दोनों तरफ अगर whole of square, sorry, mod z है, mod z का square लगा है, यानि की under root से, और square, यह दोनों क्या हो जाएंगे, cancel, square root, और यह square ऊपर लगा है, दोनों cancel हो जाएंगे, simply क्या बचेगा हमारे पास, x square plus by square, क्या बचेगा, x square plus by square is equal to one, तो जब भी इस unit circle पे, यह कैसा circle है, unit circle, unit circle किसको बोलते हैं, जिसका radius one होता है, तो यहाँ पर radius कितना रहा, one आ रहा, तो unit circle पे, जो point हमारे पास यह lie करेगा, x square plus by square is equal to one, इस point पे हमारे पास यह function analytic नहीं होगा, यानि कि इस हमारे जो w plane है, ठीक है, उसके अंदर, complex plane के अंदर, सार, के बल, यह point हटा दीजिए, बाकि सारे points पे क्या हो जाएगा, यह मारे पास domain contain करेगी natural number की, तो कौन सा option से यह बोला, whole complex plane, whole पे तो होगा नहीं, b option के बला, whole complex plane excluding the point, यह point हटा करके, ठीक है, तो बिल्कुल साइए option है, जो point हमारे पास इस circle पे लाई कर रहा है, वो point हटा दीजिए, बाकि, सारे points पे क्या हो जाएगा, analytic हो जाएगा, और यह हमारे पास domain हो जाएगी, ठीक है, तो question number 2 पे चलते हैं, यह भी 2023 के अंदर आया है, लेट fj is equal to u plus ib be an analytic function, यह बोला है, एक हमारे पास fj is equal to u plus ib analytic function दे रखा है, जहाँ पर u की value दी है, तो v की value बूच रहा है, ठीक है, बैसे v की value कैसे निकालते हैं, v हमारे पास क्या तो complex conjugate होता है, u का, तो आपने complex analysis में पढ़ा ही होगा, अगर u दिया, v कैसे निकालेंगे, v दिया है, तो u कैसे निकालेंगे, बाई जब इसका sort-trick method में बता रहा हूँ, ठीक है, जैसे कि यह मारे बस analytic function है, तो necessary condition क्या होती है, necessary condition होती है कि कोची रिमान equation satisfy होती है, कोची रिमान equations are satisfied, तो कोची रिमान equation क्या होती है, पहली equation होती है, del u over del x is equal to del v over del y and दूसरी equation होती है, del u over del y is equal to minus del v over del x, ठीक है, तो support that हमने यह वाली equation लगाई, ठीक है, या फिर यह equation लगाई, तो यह दोनों equations अगर simultaneously satisfy करने हैं, तब बोलते हैं, CR equation satisfy, तब ही हमारे पास यह analytic function होगा, तो simple है, अगर आपके पास support that, del u over del x करें, यानि कि इसका हम क्या करें, x के respect में partial differentiation करें, ठीक है, तो यह किसके को लोना चाहिए, del v over del y के को लोना चाहिए, यानि कि, जो हमारे पास v है, उसको by के respect में, अगर हम partially differentiate करें, तो यह x के respect में, हमारे पास equal आना चाहिए, ठीक है, तो support that अगर यह v दे रखा है, हमारे पास, पहले तो del u over del x की value निकालो, del u over del x की value निकालो, कितनी होगी, तो del u over del x, del u over del x की value निकाली है, कितनी होगी, तो यहां से x के respect में करेंगे, यह हो जाएगा 3x square minus, यह हो जाएगा, मारे पास, 3 by square, ठीक है, x के respect में, हम यहां पर partial differentiation करेंगे, तो यह हो जाएगा, plus 6x, और यह तो 0 ही हो जाएगा, इतना है, हमारे पास del u over del x, यह value किसके एकल होगी, यह हमारे होगी, del v over del by, यानि कि यह सारे के सारे v की तो value दे रखी, अब हमें यह चक्कर ना, correct v कौन सा है, तो सारे के सारे y के respect में पासर differentiation करो, तो जो भी इसके को ला जाएगा, यह हमारे answer होगा, फर्स्ट वाले को ले ले लेते हैं, ठीक है, यह वाले option को, इसको कीजिए, del v over del y के respect में, तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, 3x square और यह हो जाएगा, हमारे पास y के respect में, तो यह हो जाएगा, 6x हो जाएगा, और minus का, 3 by square हो जाएगा, constant का 0, ठीक है, यह same, क्या इससे match नहीं हो रहा, तो, अजो कोजिए रोमान्युकेशन सेटिस्फाई हो रही ही, यह वाली से, तो यह value किसके को ला, इसके को ला, यह वी की value, तो यह option correct हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से option से, directly V की value पता कर सकते, कोई, को नहीं है, कि complex conjugate निकालने का, पूरा-पूरा method लगा, यह काफी time लगेगा, तो time हमारे पस कम होता है, तो इसलिए, यहाँ पर यूज करेंगे, डल यूज के value, डल यूज के एककोल होती है, और इन चारों में से, कोई ना कोई एक V होगा, जो भी इसको satisfy कर जाएगा, वही हो जाएगा, question number 3 पर आते है, function fz is equal to, हमारे पास एक function दे रखा है, real part of z upon z, z not equal to 0, और 0 दे रखा है, जब z is equal to 0 है, ठीक है, आपको पता है, real part of z क्या होता है, यह होता है, यह होता है, इमेजनरी पार्ट क्या होता है, by of the z is equal to x plus iota y होता है, ठीक है, तो finally, यह fz function क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, x upon z की value रख दो, x plus iota y, ठीक है, जब हमारे पास z not equal to 0 है, जब हमारे पास z is equal to 0, ठीक है, सबसे पहले हम limit निकालेंगे, limit, जैसे function of two variable में निकालते हैं, बैसे same निकालना है, और path ले लिजिएगा, यहाँ पे, path ले लेना, path by is equal to mx, ठीक है, अगर यह by is equal to mx पे, m के independent हमारे पास limit आती है, तब उस case में हम बोलेंगे, यह हमारे पास continuous function है, लेकिन अगर यह m पे depend कर रही है, तो हर path पे, अलग-अलग value आएगी है, हमारे पास limit की, तो अलग-अलग value हो जाएगे, इसका मिलब क्या है, यह function continuous नहीं होगा, तो हमको चेक करना है, यह dependent of m है, या फिर independent of m है, तो z 10 to 0 हो जाएगा, ठीक है, limit z 10, 10 to 0 हो जाएगा, हमारे पास, और x upon x plus iota y हो जाएगा, is equal to limit, z की value क्या लिए हमने, z is equal to mx, तो यह हो जाएगा, mx 10 to 0, और यह हो जाएगा, x upon x plus iota mx, ठीक है, mx 10 to 0 हो जाएगा, तो limit x 10 to 0 हो जाएगा, यह जाएगा, यह जाएगा, यहाँ से x को common ले लो, तो 1 plus iota m, x से x cancel हो जाएगा, simply बचेगा, 1 upon 1 plus iota m, देखेंगे, यह m पे depend कर रहा है, अब जब भी m पे depend कर रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे, path is dependent of m, dependent of m, that is, हमारे पास क्या हो जाएगा, हमारे पास limit does not exist, limit does not exist, जब limit exist नहीं करीगी, तो simple है, क्या हो जाएगा, continuous नहीं होगा, function, तो d बाल उप्शुन सही है, यह बोला है, exist कर रहा है, गलाद, भी बोला continuous है, गलाद, differentiable भी नहीं होगा, ठीक है, तो इस तरीके से, इसको path लेकर के, solve किया जाता है, the function fz is equal to z, minus sinz है, upon z square है, अभी बोला, singularity यहाँ पे, बताएगे, कौन कौन से singularity, हो सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ से, z is equal to 0, 0, यानि कि 0, 0, 2 singular points हमारे पास आएंगे, ठीक है, अब यह चेक करना है, यह जो singularity आ रही है, यह किस type की रिमे बेवल है, या simple pool है, या isolated, non isolated है, या essential है, ठीक है, तो यह हमको पता करना है, इसके लिए, यह एक lawrence theorem होती है, देखे, lawrence theorem, lawrence theorem क्या बोलते हैं, इमारे पास एक function है, complex function fz, उसको miss form में break करके लिख सकते है, n is equal to 0 से, infinity तक जाएगा, ठीक है, यह हो जाएगा, an z minus a की power n, ठीक है, an z minus a की power n, प्लस, n is equal to 1 से लेकर के, infinity, यह हो जाएगा, bn, और z minus a की power minus का n, ठीक, तो z minus a की power minus का n का में लिख सिंपल है, यह नीचे चला जाएगा, यह पूरा का पूरा फेक्टर, और जब भी denominator में फेक्टर जाता है, तो बहीं से हमारे पास singular point निकल के आता है, अगर simply numerator, numerator चला है, तब तो singular point की कोई बात ही नहीं होती, हमारे पास algebraic function में लिखा, उस case में singular point तो आएगे नहीं, तेकिन जब भी यह denominator में जाता है, तो इस part को बोलते हैं, principle part, क्या बोलते हैं इसको, principle, part, और यह वाला जो part होता है, इस part को बोलते हैं, normal part, ठीक, अब singularity आपके पास, दो type की होती है, एक होता isolated, एक होता दूसरी होती non isolated, अब जो isolated singularity होती, उसके अंदर तीन category होती, first category होती हमारे पास, removable singularity, दूसरी होती essential, और तीसरी होती हमारे पास pole, ठीक है, अब यह removable singularity कब आती है, removable singularity जब आएगी, जब हमारे पास principal part 0 हो जाए, principle part क्या हो जाए, if, principal, part, 0, तब इस case में हमारे पास आएगी, removable singularity, ठीक है, तब उस case में कैसी आएगी, removable singularity, अब जब हमारे पास, supposed principal part 0 नहीं आ रहा, प्रिंसिपल पार्ड में हमारे पास कुछ ना कुछ आ रहा है ठीक है यानि कि प्रिंसिपल पार्ड में अगर finite number of terms आ रही है या फिर infinite number of terms आ रही है दो ही condition हो सकती है अगर infinite number of terms आ रही है ठीक है तो infinite number of terms के case में हमारे पास singularity हो जाती essential singularity कैसी वजाती हैं अगर Infinite Terms है infinite Casperative PST Finit थिक तब हमारे पास pole exist करता है थीक है तब हमारे पास pole exist करता है ठीक है त्वह एक टीन कंडिशन्स होती है प्रि MVABLE essential pole ऑब हमको यह चेक करना है इस केस में हमारे पास प्रिंसिपल पार्ट है या फिर नहीं है अगर है तब तो चेक करें कि कौन सा है या इंफनाइटर में अगर नहीं है तो तो सिंपल रिमोवेबल सिंगलरिटी हो जाएगी ठीक है तो मैं इधर वाला पार्ट कर रहा हूं यहीं पर आपको सॉल्ट करके बताऊंगा तो एफ जेट का एक्सपेंशन करेंगे हम एफ जेड इस इक्वल टू जेड माइनस साइन जेड अपॉन जेड इसक्वायर इसको ब्रेक कर सकते हैं जेड अपॉन जेड इसक्वायर माइनस साइन जेड अपॉन जेड इसक्वायर ठीक है इसको क्या लिकेंगे वन अपॉन जे जङ गाजेड माइनस जड़ क्यूब ऑपॉन थ्री फैक्तोरियल प्लस जड़ी की पाभर फाइव फाइव पॉन फैक्तोरियल माइनस डौ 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 राट इंफिनिटी थाग फिर हो जाएगा बन अपॉन जडिकेट को अंदर बेजेंगे तो मैंनस जड़ापॉन जड़ाप थी उप कैंसल होगा जेट अपोन यह हो जाएगा फिर यह हो जाएगा जेडिसकाइड अपोन आप यहां पर दिखिए denominator में कोई भी पार्ट आ रहा जड़ का हमरे पास कोई पार्ट आई नहीं रहा सारी के सारे उपर पहुंच गया ठीक है यानि की principle पार्ट क्या हो गया हमरे पास जीरो हो गया ठीक है denominator में जड़ वाला फैक्टर आई नहीं रहा है सारे के सारी numerator में चलने numerator में चलने algebraic function बन जाएगा तो इस case में तो हमारे पास के प्रिंसिपल पार्ट जीरो हो और जब भी प्रिंसिपल पार्ट जीरो होता है तब उस case में removable singularity होती है हमारे पास ठीक है तो यह बहुत important है singularity पर question आपका आ जाता है तो जल्दी से यह सारे के सारे question आप लोग note down कीजिए कि screenshot भी ले सकते हैं ठीक है फिर इसके बाद हम next question पर चलेंगे देखिए यह question जो question number 4 था कि question number 4 आपका आया है 2022 की पेपर में ठीक है 2022 में पूछा गया है तो देखिए question number 5 यहां पर पूछा गया है the radius of convergence of power series अब देखिए power series जो second series में मैंने question कराते है मैंने बोला था power series की question आते हैं आपके ठीक है बिल्कुल same concept है यहां पर भी same concept लगने वाला है ठीक है तो यहां पर जो test लगाएंगे देखिए power इसकी square चले यही power कर n होती तब हम कौन सा लगाते है काची अने थ्रूट test लगाते है बट यहां पर power n ही नहीं तो simple हमारे पास कौन सा लगाएंगे देखिए यह जाएगा 1 upon r ठीक है वन अपन आर हो जाएगा limit n10 to infinity और यह हो था modulus of a n plus 1 upon a n यह ratio test हम यहां पर लगाते है ठीक है तो यह हो जाएगा limit n10 to infinity ठीक है और denominator में क्या हो जाएगा n upon n plus 1 का whole of square ठीक यहां से n को common लेजिए limit n 10 to infinity modulus यह हो जाएगा n square n square n square common हो जाएगा तो यह बचेगा 1 plus 1 upon n upon 1 plus 2 upon n का whole of square और denominator में क्या बचेगा यहां से भी n square n square common तो क्या बचा यहां पर 1 यह बचेगा आपके पास 1 upon 1 plus 1 upon n का whole of square यह model ले लेंगे ठीक n square n square cancel n square n square cancel infinity रखेंगे तो यह 0 यह 0 तो 1 upon 1 यह भी 0 1 upon 1 तो simply answer आएगा 1 यह value किस की आई है 1 upon r की तो यहां से radius of convergence r is equal to क्या जाएगा 1 तो answer number d से ही हो जाएगा ठीक है 2022 कंदर आया question number six पे आते है 2022 कंदर यह भी पुछा आए गया है given below are two statement हमारे पास दो statement दे रखेंगे है ठीक है पहला statement बोला fz is equal to z की power 8 plus z की power 4 plus 2 upon z minus 1 का cube to 3z plus 2 का whole up square ठीक है दोनों में fz same है बस यह पूछ रहा है कि z is equal to infinity पे pole मिलेगा order 3 का और z is equal to 1 पे मिलेगा pole of order 3 तो सबसे पहले singularities देख लिए singularities के लिए क्लिए के करेंगे इनको equal to zero put करेंगे तो z minus cube जो जाएगा 3z plus 2 का square is equal to zero यहां से z minus cube is equal to zero रखेंगे तो यहां से z is equal to 1 मिलेगा and 3z is equal 3z plus 2 is equal to zero करेंगे तो यहां से मिलेगा जडिज़ जुकल 2 क्या हैगा मारे पास माइनस का 2 by 3 तो यह दो singular points हमको मिलेंगे ठीक है जडिज़ जुकल 2 1 और जडिज़ जुकल 2-2y3 अब जडिज़ जुकल 2 1 तो जड़ माइनस 1 की power कितनी आ रही है 3 आ रही है तो जडिज़ माइनस 1 की power m तो यहां पर हम इसा जब इस टाइप का factor denominator में दिख जाए और हमारे पास क्या हो जाए finite number of terms आ रहे हो principal part में ठीक है यहां पर दोनों में दिखिए functions a में और यह हमारे पास principal part आएगा यहां ठीक है पर तो पोल हमको मिलेगा तो यह statement number 2 जो है यह तो true है ठीक है अब second वाला यह बोला हमारे पास z is equal to minus 2 by 3 जडिज़ इगल to minus 2 by 3 पे भी हमारे पास singular point मिल ला है बट यह बोला z is equal to infinity पे चेक करके बताओ क्या पोल मिलेगा या नहीं तो जब भी z is equal to infinity चेक करने को आ रहा है तो simply हमारे पास जो function दे रखा है fz ठीक है इस fz को हम किसके call put कर देंगे बन पॉंच z की value निकाल लेंगे ठीक है इस case में हम एस बन पॉंच z की value निकालेंगे और एस बन पॉंच z पर हम यहां पर निकालेंगे singular point तो हमारे पास simply बचेगा इसको डब्लू मान लीजिए supported w is equal to f बन पॉंच z तो यहां पर w is equal to 0 हमारे पास singular point हो जाएगा w is equal to 0 singular point मिल जाएगा ठीक है अब जब भी w is equal to 0 singular point मिलेगा इसका मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास w is equal to f of 1 upon z था तो z is equal to infinity पे हमारे पास क्या देदेगा यह singular point देदेगा यानि कि z is equal to infinity singular point होगे और pole मिलेगा हमारे पास order 3 का ठीक है z minus 1 की power 3 तो यहां से z की value जब infinity infinity रखेंगे तो इस तरीके से यहां पर हमारे पास substitution किया जाता है कि w is equal to f upon z ले ले लेते हैं यहां से हमारे पास w is equal to zero जो है हमारे पास singular point निकल किया आता है और इसी पे हमारे पास क्या मिलता पोल मिलता है तो इसलिए statement are true both statements are true तो यह option number one ठीक है तो first option में यह था तो first option correct हो जाएगा question number six का यह 2022 में पूचा गया फिर question number seven देखिए यह भी 2022 के अंदर question अया है यहां पर वोला Fz is equal to z दो तक है यहां पर cr equation simply आप cr equation apply कीजिए एप जेड़ डिज्वल डू जड़ पर जेड की value क्या होती है एक प्रस आयोटा वाई होती है जेड का जूगेट की वेलु क्या होती है एक स माइनस आयोटा वाई होती है जेड जेड कांजूगेड होता है, mod of z square, जो की होता है x square plus y square के किखल होता है, जेड conjugate, जब आप fz is equal to z करेंगे ये भी आपके पास analytic होगा fz is equal to z not check करेंगे तो ये analytic function नहीं होगा, ठीक है fz is equal to z z conjugate निकालेंगे, तो ये analytic नहीं होगा बड, ये questions complex analysis इसको solve करेंगे तो यह differentiable होगा हमारे पास ठीक है यह differentiable होगा यह भी सही है यह भी सही है option number d की बात करें तो sin z cos z दोनों के दोने unbounded function होते हैं हमारे पास ठीक है याद रखिएगा यह important result है तो f z is equal to sin z unbounded है यह भी सही है यह बाउंडेट है गलत है ठीक है तो a b c d चार options है है हमारे पास तो option number d यहाँ पर correct हो जाएगा ठीक है तो total seven questions discuss किये हमने 2013 और 2022 में और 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 बी remaining questions है अभी ठीक है और 2021 के जो questions आए है उनको next class में discuss करेंगे ठीक है आपको आज के questions में कोई भी doubt नहीं होगा ठीक है बहुत अच्छे से समझ में आयोंगे अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो अधिक से अधिक अपने friends तक ज़रूर share कीजिएगा ठीक है चलिए मिलते है next class में तब तक लिए thanks for watching have a good day